सब्सक्राइब कीजिए Af study class channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज kksha नौ ganit का चैप्टर नंबर बारह जिसका नाम है hiron ka sutra, तो उसके जो एग्जाम्पल है नए नए उदाहरण, उनको इस वीडियो में हम सरल करेंगे। तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। तो देखिए यहाँ पर जो चैप्टर नंबर बारह है जिसका नाम है hiron ka sutra, इसके अंदर हम हिरोन का जो फॉर्मूला है वो काम में लेंगे और उससे हम जो त्रिभुज दिया गया होगा उसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए जो फॉर्मूला है वो होता है एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, यह फॉर्मूला आता है। लेकिन इस अध्याय के अंदर, इस चैप्टर के अंदर हम जो हिरोन का फॉर्मूला काम में ले रहे हैं वो फॉर्मूला है अंडर रूट में s, फिर s minus a, s minus b और s minus c, यह फॉर्मूला हम इसमें काम में लेंगे। अब देखिए त्रिभुज का क्षेत्रफल इससे भी ज्ञात कर सकते हैं और इस फॉर्मूले से भी ज्ञात कर सकते हैं। तो ऐसा हमने क्यों किया, इस चैप्टर में हम इस फॉर्मूले को काम में क्यों ले रहे हैं, इसे काम में क्यों नहीं ले सकते? क्योंकि हमारे पास में जो त्रिभुज होता है उस त्रिभुज के अंदर आधार और ऊंचाई, अगर ये दो चीज है, आधार तो है त्रिभुज के अंदर लेकिन ऊंचाई अगर है तो हम क्या लेंगे, आधार गुणा ऊंचाई, यह फॉर्मूला काम में लेंगे और इससे इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात किया जा सकता है। अदरवाइज अगर हमारे पास में ये त्रिभुज की ऊंचाई है वो नहीं है और त्रिभुज की तीन भुजाएं हमें दी गई है ए बी सी, ये भुजाएं हमें दी गई है, तो हम त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए जो हिरोन का फॉर्मूला है उसको काम में लेंगे। तो इसीलिए तो इस तरह के जो क्वेश्चन है जिसके अंदर हमें त्रिभुज की तीन भुजाएं दी गई होगी या दो भुजाएं दी गई, एक परिमाप दिया होगा, उससे त्रिभुज का क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना होगा, तो उसके लिए हम क्या है हिरोन का फॉर्मूला है वो काम में लेंगे, क्योंकि यहाँ पर ऊंचाई हमारे पास में है नहीं। तो इसलिए यहाँ पर जो S दिया गया है इसके अंदर जो S है, S का मतलब यहाँ पर है अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप ये होता है अर्ध परिमाप। अब S है वो कैसे निकालेंगे, तो S का एक फॉर्मूला है S बराबर A plus B plus C बटे दो। तो ये है S बराबर formula A plus B plus C बटे दो। यहाँ पर जो A B C है वो त्रिभुज की तीनों भुजाएं हैं जिसको हम जोड़ेंगे और दो का भाग दे देंगे तो यहाँ पर S का मान आ जाएगा, यानी कि अर्ध परिमाप आ जाएगा। और जो S का मान आएगा उसको इस फॉर्मूले में जहां पर S लिखा हो उसकी जगह रखेंगे और बाकी जो A B C है वो त्रिभुज की तीन भुजाएं हैं जो प्रश्न में दी गई होगी उसको यहाँ पर हम लिख देंगे और इसका क्षेत्रफल है वो ज्ञात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसका उदाहरण नंबर एक है उसको सरल करते हैं। अब देखिए इसका उदाहरण नंबर एक है जिसके अंदर लिखा है कि एक त्रिभुज है A B C, उस त्रिभुज का हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसकी मैंने प्रश्न को शॉर्ट में लिखा है, जिसके दो भुजाएं दी गई, एक भुजा है आठ सेंटीमीटर, दूसरी भुजा है ग्यारह सेंटीमीटर। तो हमने ये मान लिया कि ये भुजा ग्यारह सेंटीमीटर है और ये भुजा आठ सेंटीमीटर की है, ये मान लिया। और इसका परिमाप जो त्रिभुज है इसका परिमाप दिया गया है बत्तीस सेंटीमीटर। परिमाप का मतलब होता है चारों ओर का माप। चारों ओर का मतलब अगर कोई त्रिभुज है, यहाँ पर ये है दो, तीन और ये पांच, अब इसका परिमाप निकालना है तो पांच प्लस तीन प्लस दो, तीनों को प्लस कर देंगे, वो क्या आ जाएगा हमारे पास में परिमाप आ जाएगा।
चलिए यहाँ पर परिमाप हमें दिया गया है और यहाँ पर हम हमें ज्ञात करना है इस त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो अब देखिए अगर हम इसके अंदर हिरोन का फॉर्मूला काम में लेते हैं, उसमें हमें ए बी सी यानी तीनों भुजाओं का मान चाहिए। तो तीनों भुजाओं का हम कैसे निकालते हैं, तीनों भुजाएं कौन सी होगी, A plus B plus C. अब A plus B plus तीनों भुजाओं का योग क्या होता है, परिमाप होता है। तो वो हमें परिमाप कितना दिया गया है, बत्तीस तो दिया गया है। प्रश्न में परिमाप तो हमें दिया गया है। अगर हम तीनों भुजाओं को जोड़ते हैं तो वो परिमाप के बराबर ही होगा, क्योंकि अगर कोई ये कहे कि परिमाप ज्ञात करो, हम क्या करेंगे, तीनों भुजाएं जो दी गई है उनको जोड़ देंगे, वो क्या आ जाएगा, परिमाप आ जाएगा। इसका मतलब प्रश्न में परिमाप है वो पहले से दिया गया है, तो इसका मतलब तीनों भुजाओं का योग और परिमाप क्या होगा, बराबर होगा। यहाँ पर बी और सी का मान दो कोई भी भुजा मान लीजिए आप, आठ और ग्यारह, इसका मान तो दिया गया है, तो आठ को हम ए मान लेते हैं प्लस बी का मान ग्यारह है और प्लस सी बराबर कितना हुआ, बत्तीस हुआ। अब आठ ग्यारह को प्लस करके बत्तीस में से माइनस कर देते हैं, तो यहाँ पर आठ प्लस ग्यारह हो गए उन्नीस, तो सी बराबर कितना आया, बत्तीस माइनस उन्नीस, तो सी का मान आ जाएगा सी बराबर तेरह। सी का मान हमने यहाँ से ज्ञात कर लिया। अब हम हिरोन का फॉर्मूला लगाते हैं, तो देखिए उसमें तीनों भुजाओं का मान लिखना है, लेकिन हमें अर्ध परिमाप में निकालना पड़ेगा जो कि एस का मान है। तो एस का मान पहले निकाल लेते हैं। एस बराबर हम क्या लिखते हैं, a plus B plus C बटे दो, तो ये लिखते हैं a plus B plus C बटे दो। या तो आप तीनों भुजाओं का योग करो, ए बी सी का जो भी मान है, ये ए मान लीजिए, ये बी है और यहाँ पर जो तेरह है वो सी का मान है, तो तीनों को आप जोड़ दीजिए और उसमें दो का भाग दीजिए। या यहाँ पर बत्तीस हमें इसका परिमाप दिया गया है, क्योंकि एबीसी क्या है, तीनों एबीसी का योग क्या है, परिमाप ही है। बत्तीस दिया गया है तो हम लिखते हैं बत्तीस बटे दो कितना आ गया, सोलह, सोलह सेंटीमीटर। ये क्या आ गया हमारे पास में, एस का मान आ गया। अब फॉर्मूले के अंदर फॉर्मूला क्या है, एस, एस की जगह क्या लिखता है, एस की जगह सोलह, उसके बाद में एस माइनस ए, तो एस की जगह सोलह माइनस ए का मान कितना है, आठ मान लेंगे। उसके बाद में एस माइनस बी, अब एस का मान तो फिक्स है सोलह, तो यहाँ पर माइनस ग्यारह कर देंगे और फिर से हम सोलह माइनस तेरह कर देंगे। तेरह कितना है, तेरह जो है वो सी का मान है। तो यहाँ पर ये हो गया सोलह, देखिए ये हो गया सोलह गुणा सोलह माइनस आठ करेंगे, ये आ गया आठ, सोलह माइनस ग्यारह करेंगे कितना आया पांच, और गुणा में यहाँ पर कितना आया थ्री। अब इस सोलह को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं, थोड़ा सा और सरल कर लेते हैं। सोलह को हम लिख सकते हैं दो गुणा आठ इंटू में ये हो गया आठ इंटू में पांच इंटू में थ्री। यहाँ पर देखिए इनका अंडर रूट हम निकाल लेंगे तो आठ कहां पर आ जाएगा, आठ आ जाएगा बाहर, दो और पांच, देखिए पांच को तीन से गुणा करेंगे कितना हो पंद्रह, पंद्रह को दो से गुणा कर दो कितना हो तीस, तो आठ अंडर रूट तीस सेंटीमीटर स्क्वायर, जो भी यहाँ पर सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर लगा देंगे, तो क्षेत्रफल है वो स्क्वायर में आता है, तो सेंटीमीटर स्क्वायर ये क्या है आठ रूट तीस सेंटीमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। तो इस तरह से जो उदाहरण नंबर एक है उसको हम सरल करेंगे। अब देखिए इसका उदाहरण नंबर जो दो है उसमें एक त्रिभुज दिया गया है, त्रिभुज आकार का एक पार्क है, जिसके भुजाएं हमें एक सौ बीस मीटर, अस्सी मीटर और पचास मीटर दी गई है। इसके चारों तरफ एक बाड़ लगानी है और उस बाड़ का खर्च ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पर जो हमें इसका माप जो दिया गया है त्रिभुज का, अब इसके अंदर घास भी उगानी है, तो इसके अंदर जो घास उगेगी इसका मतलब है वो है क्षेत्रफल। तो पहले तो हम इसका क्षेत्रफल ज्ञात कर लेते हैं, उसके बाद में हम जो इसका खर्च है यानी जो इसका व्यय है बाड़ लगाने का बीस रुपए प्रति मीटर की दर से, वो हम ज्ञात करेंगे और इसके बीच में एक जो रास्ता है उसको भी हटाना है यानी कि छोड़ना है। तो सबसे पहले हम इसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे क्योंकि इसके अंदर क्या उगानी है, घास उगानी है। घास का मतलब इसके अंदर उगानी है, इसका मतलब है कि इसका हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। सबसे पहले हमें क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे हेरोन के फॉर्मूले से, जिसके अंदर हमें अर्ध परिमाप निकालना होगा। अब अर्ध परिमाप कैसे निकालते हैं, तो S बराबर A plus B plus C, तीनों भुजाओं का योग कितना हुआ, ये हो गया एक सौ बीस प्लस अस्सी प्लस में पचास और बटे में इसमें दो का भाग दिया तो कितना ये देखिए दो सौ ढाई सौ गए और इसके बटे में लिखेंगे दो, तो अगर भाग देंगे तो कितना आया एक सौ पच्चीस। एक सौ पच्चीस क्या आ जाएगा, अर्ध परिमाप आ जाएगा। अब इसका क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं, जिसके लिए हम हिरोन का फॉर्मूला काम में लेंगे। तो फॉर्मूला होता है S, S minus A, S minus B और S minus C। तो यहाँ पर S का जो मान है यानी कि अर्ध परिमाप वो है एक सौ पच्चीस। उसके बाद में लिखेंगे एक सौ पच्चीस माइनस ए, ए का मान कितना है, ए का मान आप एक सौ बीस, किसी को भी एक को मान लीजिए, चलिए हम मान लेते हैं कि एक सौ बीस। उसके बाद में फिर से हमें लिखना है एक सौ पच्चीस माइनस बी का मान अस्सी, ये मान लेते हैं, और S minus सी यानी एक सौ पच्चीस में से माइनस करेंगे पचास। अब चलिए सरल कर लेते हैं इसको, तो ये आ जाएगा हमारे पास में एक सौ पच्चीस और इस गुणा में एक सौ पच्चीस और एक सौ बीस इनको माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा पांच, ये आ जाएगा पांच गुणा में यहाँ पर इसको माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा पैंतालीस और गुणा में एक सौ पच्चीस माइनस पचास करेंगे तो ये आ जाएगा पिचहत्तर। अब अंडर रूट में इसको हम लिख सकते हैं, अगर आप इसके गुणनखंड करना चाहो तो गुणनखंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक सौ पच्चीस को हम लिख सकते हैं पांच इंटू पांच इंटू पांच, ये लिख सकते हैं और गुणा में पांच है। पैंतालीस को हम लिख सकते हैं थ्री इंटू थ्री इंटू पांच गुणा में यहाँ पर जो पिचहत्तर है इसको हम लिख सकते हैं थ्री इंटू पांच इंटू पांच, इस तरह से लिख सकते हैं। अब जो भी अंडर रूट से बाहर निकलेगा उसको बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर इसमें से आ जाएगा और इसमें से, यानी कि पांच इंटू पांच ये आ जाएगा और उसके बाद यहाँ से थ्री आ जाएगा इंटू में, उसके बाद में यहाँ से पांच आ जाएगा तो इंटू में पांच, और अंडर रूट में क्या रहा पांच इंटू थ्री, तो पांच इंटू थ्री हो जाएगा पंद्रह, तो अंडर रूट में आ गया हमारे पास में पंद्रह। अब इनको सभी को मैं गुणा कर लेता हूँ, तो देखिए ये हो गया पच्चीस और पच्चीस को पांच से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा एक सौ पच्चीस और एक सौ पच्चीस को हम तीन से गुणा कर लेते हैं तो ये आ जाएगा तीन सौ पिचहत्तर।
तीन सौ पिचहत्तर अंडर रूट में पंद्रह सेंटीमीटर जो भी मीटर दिया गया है तो इसको हम लिख देंगे मीटर स्क्वायर। तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास में, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल आ जाएगा, यानी इतने एरिया के अंदर इसमें घास उगानी है। अब इसके बाद में इसमें दिया गया है कि इसके चारों तरफ एक बाड़ लगानी है। तो ये जो त्रिभुज है इसके चारों तरफ हम इस तरह से एक बाड़ लगाते हैं और उसमें एक जो इसके गेट है यानी कि एक रास्ता है वो भी हमें यहाँ पर छोड़ देना है। तो एक रास्ता छोड़ना, मान लीजिए वो रास्ता यहाँ पर हम छोड़ दे हैं, ये रास्ता हमने इतना छोड़ दिया तो इसको हमें माइनस करना। अब यहाँ पर चारों तरफ बाड़ लगाने, इसका मतलब हमें परिमाप इसका ज्ञात करना है। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, अगर परिमाप हम ज्ञात करते हैं, परिमाप मतलब कि बाड़ कितने एरिया में लगेगी, तो परिमाप कितना होगा, परिमाप इन सभी को हम जोड़ लेंगे, कितना आएगा दो सौ पचास आएगा, यानी कि A plus B plus C तीनों भुजाओं का योग क्या होता है, परिमाप होता है। तो कितना आएगा दो सौ पचास आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि हमने पहले ही इसको जोड़ के रखा है। तो फिर से आप एक बार जोड़ सकते हैं, तो ये आ गया परिमाप। अब यहाँ पर इसने दिया कि तीन मीटर चौड़ा रास्ता है, तो वो रास्ते को हम माइनस करेंगे परिमाप में से। तो अब देखिए तीन मीटर रास्ता छोड़ने के बाद में जो परिमाप आएगा वो कितना आएगा, तीन मीटर रास्ता छोड़ने पर, तो कितना आएगा दो सौ पचास में से माइनस कर देंगे तीन मीटर, तो कितना आएगा दो सौ सैंतालीस। अब ये आ गया दो सौ सैंतालीस। दो सौ सैंतालीस जो इसका परिमाप है, यानी चारों तरफ बाड़ लगाएंगे दो सौ सैंतालीस मीटर में जो मीटर हमें दिया गया है उसमें, तो उसके चारों तरफ बाड़ लगाने का जो खर्च है वो हमें याद करना है। तो बीस रुपए प्रति वर्ग मीटर इसमें लिखा गया है। तो इसमें लिखा गया है कि बीस रुपए प्रति मीटर की दर से, तो यानी एक मीटर का बीस रुपए है, तो हमारे पास में कितना मीटर है, हमारे पास में है दो सौ सैंतालीस मीटर। तो इसका कितना खर्च होगा, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर व्यय ज्ञात करेंगे, या मतलब व्यय का मतलब होगा कितने रुपए लगेंगे। तो हम दो सौ सैंतालीस को गुणा कर देते हैं बीस, कितना आएगा देखिए गुणा कर लेते हैं, सात दूनी आ जाएगा चौदह, और उसके बाद चार दूनी आठ और एक नौ, दो दूनी ये हो जाएगा चार और एक जीरो, चार हजार नौ सौ चालीस। तो इतने रुपए लगेंगे, यानी कि उसका जो खर्च है वो कितना आएगा चार हजार नौ सौ चालीस रुपए उसका खर्च आएगा। तो इसमें हमें मैंने आपको दो चीजें इसमें ज्ञात करनी थी, बता दी। एक तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, क्षेत्रफल ये इसका क्षेत्रफल है। दूसरा इसके चारों तरफ बाड़ लगाएंगे जिसके अंदर से तीन मीटर का जो रास्ता है वो हमें छोड़ देना है। तो यहाँ पर जो बाड़ का मतलब होगा परिमाप त्रिभुज का, तो हमने परिमाप ज्ञात किया दो सौ पचास मीटर आ गया। उसके बाद में तीन मीटर का जो रास्ता छोड़ना है उसके बाद में परिमाप कितना रहेगा, तो दो सौ पचास में से तीन को माइनस कर दिया, यानी तीन मीटर को माइनस कर देंगे, तो पीछे जो भी एरिया रहेगा वो परिमाप होगा, तो वो आ गया हमारे पास में दो सौ सैंतालीस। अब हमने क्या किया, दो सौ एक मीटर का एक मीटर है उसके रुपए लगते हैं बीस रुपए एक मीटर का है, तो दो सौ सैंतालीस मीटर में हमें चारों तरफ बाड़ लगानी है इसके, तो उसका खर्च कितना होगा, तो हमने बीस से इसको गुणा कर दिया, चार हजार नौ सौ चालीस रुपए आ गया। तो इस तरह से जो एग्जाम्पल नंबर दो है उसको हम सरल करेंगे। अब देखिए जो इसका उदाहरण नंबर थ्री है, बारह पॉइंट जो एक प्रश्नावली है उससे पहले हमें तीन ही उदाहरण दिए गए हैं। तो ये देखिए इसका लास्ट उदाहरण, उदाहरण नंबर थ्री।
तो यहाँ पर देखिए हमें दिया गया है कि एक त्रिभुज है, त्रिभुजाकार का एक भूखंड है जिसका अनुपात हमें दिया गया, जो भुजाएं हैं वो नहीं दी गई, भुजाओं का अनुपात दिया गया है तीन अनुपात पांच अनुपात सात, ये हमें प्रश्न में दिया गया है। इसके अलावा परिमाप दिया गया है तीन सौ मीटर इसका परिमाप है। तो हमें इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। अब क्षेत्रफल के लिए हिरोन का फॉर्मूला हम काम में लेंगे, जिसके अंदर S का मान ज्ञात करना यानी अर्ध परिमाप ज्ञात करना, और उसके अलावा ए बी सी के मान यानी भुजाओं के जो माप है वो हमारे पास में होने चाहिए। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि ये जो अनुपात है इनको हम भुजाओं के रूप में मानेंगे कि पहली भुजा x के रूप में मान लेते हैं। तो हम हम यहाँ पर लिखेंगे कि माना जो इसकी भुजाएं हैं, जो इसकी भुजाएं हैं उसको हम ये मान लेते हैं कि पहली है थ्री एक्स मीटर, दूसरी है पांच एक्स मीटर और तीसरी है सात एक्स मीटर। इस तरह से हमने मान लिया मान लिया कि ये थ्री एक्स मीटर है, ये पांच एक्स मीटर है और ये सात एक्स मीटर है। भुजाओं हमारे पास में होनी जरूरी है, लेकिन अभी भी ये भुजाएं है नहीं क्योंकि यहाँ पर x हमारे पास में है, x का मान हमें निकालना पड़ेगा। तो उसके लिए हम देखिए क्या करते हैं कि हमें पता है कि इन तीनों को अगर जोड़ते हैं तो क्या होगा, परिमाप निकलेगा। तीनों भुजाओं का योग करेंगे तो क्या निकलेगा, परिमाप निकलेगा। तो हम यहाँ पर निकालते हैं कि परिमाप क्या होगा, इसका परिमाप बराबर होता है तीनों भुजाओं का योग, यानी कि थ्री एक्स प्लस में पांच एक्स प्लस में सात एक्स बराबर। अब देखिए ये इनका मतलब क्या है, इनका मतलब है परिमाप, और परिमाप हमें दिया गया है कितना है तीन सौ। तो ये भी परिमाप है और ये भी परिमाप है, तो दोनों चीज को बराबर लिख सकते हैं। यहाँ पर हम लिख देंगे इसके बराबर में तीन सौ। यहाँ से हम x का मान ज्ञात कर लेते हैं। तो देखिए सात और पांच कितने हुए बारह, बारह और तीन कितने हुए पंद्रह। यहाँ पर आ गया पंद्रह एक्स, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ये हो गया पंद्रह एक्स बराबर में तीन सौ। अब पंद्रह एक्स के अंदर भाग देंगे तो x बराबर क्या आएगा तीन सौ बटे में पंद्रह, ये पंद्रह से कट गया दो बार और बीस, x का मान बीस आ गया। x का मान जो बीस आया वो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। तो देखिए अगर यहाँ पर बीस लिखते हैं तो भुजाएं क्या आएगी, मान लीजिए यहाँ पर लिखता हूँ x की जगह अगर बीस लिखा, तीन से गुणा किया तो कितना आया साठ। यहाँ पर बीस लिख के पांच से गुणा करेंगे कितना आएगा सौ। यहाँ पर बीस लिख के सात से गुणा करेंगे कितना आएगा एक सौ चालीस। तीनों भुजाएं हमने ज्ञात कर ली। अब इसका अर्ध परिमाप जो है यानी s का जो मान है वो ज्ञात कर लेते हैं। तो सिंपल है, s का मान ज्ञात करना, s बराबर s क्या होता है, अर्ध परिमाप होता है। तो परिमाप को आधा कर आधा करते हैं वो अर्ध परिमाप होता है। तो परिमाप हमें तीन सौ दिया ही गया है, जोड़ने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर लिखते हैं तीन सौ और अर्ध परिमाप का मतलब बटे में दो, कितना आया एक सौ पचास, एक सौ पचास मीटर ये आ गया। फॉर्मूला लगा लेते हैं, फॉर्मूला लगाएंगे तो उसमें s का मान रखना है एक सौ पचास, फिर हम s का मान एक सौ पचास माइनस ए साठ रख देंगे, उसके बाद में एक सौ पचास माइनस सौ रख देंगे बी का मान, फिर से एक सौ पचास माइनस एक सौ चालीस ये रख देंगे। अब इसको सरल कर लेते हैं, तो देखिए क्या आएगा, एक सौ पचास आ गया और इसके गुणा में एक सौ पचास साठ ये आ गया नब्बे, फिर गुणा के अंदर पचास, फिर गुणा के अंदर हमारे पास में आ जाएगा दस। अब इसको थोड़ा सा और सरल कर लेते हैं। तो अगर इसका मान हम निकालते हैं तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं। देखिए एक सौ पचास है, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, एक सौ पचास को हम लिख सकते हैं कि पंद्रह इंटू में दस, ये लिख सकते हैं। और नब्बे को हम लिख सकते हैं नौ इंटू दस, पचास को पांच इंटू दस और दस का दस, ये लिख सकते हैं। अब यहां से देखिए ये दस और ये दस, इसमें से दस को हम बाहर ले सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर भी दस है, ये भी बाहर आ जाएगा दस, तो अंडर रूट में क्या रह गया, पंद्रह रह गया, उसके अलावा नौ रह गया, उसके अलावा पांच रह गया। तो देखिए यहाँ पर भी पांच है क्योंकि इसको हम इसका गुणनखंड कर सकते हैं तो तीन गुणा पांच लिख सकते हैं। यहाँ पर भी पांच और यहाँ पर भी पांच है तो पांच भी हम बाहर ले सकते हैं। तो हम इसको लिख सकते हैं कि हम पांच को अगर बाहर लेते हैं तो ये आ जाएगा पांच इंटू दस इंटू दस, ये दस तो पहले से है और पांच को हम इसमें से निकाल लेंगे। और यहाँ से भी क्या सकता है, यहाँ पर तीन इंटू तीन नौ को लिख सकते हैं और एक थ्री यहाँ से रह गया तो इसमें से नौ का हम रूट निकाल लेंगे, नौ का तो थ्री आ जाएगा, तो वो भी थ्री आ गया। चलिए अब यहाँ पर एक थ्री है वो रह गया क्योंकि पांच हमने यहाँ से दो पांच है, एक बार रूट निकाल लिया और उसके बाद में यहाँ पर एक थ्री है वो रह गया, तो रूट में थ्री रह गया। अब इनको सभी को हम गुणा कर लेते हैं, पांच को मैं तीन से गुणा करता हूँ कितना होगा, पंद्रह, पंद्रह में डबल जीरो कर देंगे तो कितना आएगा पंद्रह सौ और अंडर रूट में थ्री। अब ये आगे तो मीटर है तो मीटर स्क्वायर लगा देंगे, मीटर है तो मीटर स्क्वायर लगा देते हैं। तो पंद्रह सौ under root three metre square, ये क्या आ जाएगा, इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। यहाँ पर आप जो ये अंडर रूट के अंदर जो संख्या है उसका आप अभाज्य गुणनखंड करके आसानी से रूट है वो निकाल सकते हैं। तो ये एग्जाम्पल हमें दिए गए थे बारह पॉइंट एक प्रश्नावली से पहले मैंने आपको इसके तीनों एग्जाम्पल बता दिए हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छी जरूर लगी होगी, तो इसे लाइक शेयर जरूर करना और चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना, साथ में घंटी के बटन को जरूर दबाना। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.